ओम साईं राम, आपका मेरे channel secret recipe with LAXMI में स्वागत है। मैं आज आपको thandai बना के दिखाने वाली हूँ। इसे गर्मियों के मौसम में बहुत ही पसंद किया जाता है। मैंने यहाँ thandai मसाला ले लिया है। यह आपको किसी भी पंसारी या किराने माल के दुकान पे मिल जाएगा। इसको एक बाउल में डाल देंगे और इसमें मैंने एक गिलास पानी डाल के रख दिया है और इसको ढक के हम रात भर के लिए भिगो के रख देंगे। नेक्स्ट डे के में इसको मॉर्निंग में खोल के देखेंगे तो ये अच्छे से भीग चुका है, सारे मसाले अच्छे से फूल चुके हैं। अब इसको एक मिक्सर जार में डाल के अच्छे से इसका पेस्ट बना लेंगे। यहाँ पर एक बाउल लेंगे, उसके ऊपर छन्नी रख देंगे और इस छन्नी में हमने जो मसाला पीस लिया था वो डाल देंगे और उसे अच्छे से छान लेंगे। ये देख सकते हैं मसाला अच्छे से पीस के हो चुका है। बचे हुए मसाले को एक मिक्सर जार में डाल देंगे। फिर से उसमें थोड़ा पानी डाल के उसको मिक्स कर लेंगे और फिर से इसका मसाला एक्स्ट्रा बचा हुआ मिक्सर डाल में डाल देंगे। सिंपल और इजी रेसिपी के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इस मसाले में ऊपर से थोड़ा पानी डालेंगे और अच्छे से छान लेंगे और इस एक्स्ट्रा मसाले को फेंक देंगे। इस तरह हमारा मसाला बनके रेडी हो चुका है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर। यहाँ गैस पर मैंने एक बर्तन रख दिया है, उसमें एक गिलास पानी डाल दिया है और मैंने यहाँ एक किलो शक्कर ली है। इस शक्कर को पानी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैंने गैस का फ्लेम मीडियम लो रख दिया है, इसको फास्ट पे हमें नहीं पकाना। इसमें हमने जो मसाला बना के रखा था वो डाल देंगे। इस मसाले को शक्कर के साथ हमें पकाना है। यह प्रक्रिया हमें 20 मिनट के लिए करनी है। इसको लगातार चलाते हुए जाएँगे। ये देख सकते हैं अब यह चाशनी बनके रेडी हो चुकी है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडी हो चुकी है। अब इसको एक बॉटल में निकाल के ले लेंगे। मैं यहाँ आपको thandai बना के दिखाऊंगी, वो भी दो तरीके से। मैंने यहाँ दो ग्लास ले लिए हैं, उनमें आइस क्यूब डाल दिया है और ऊपर से thandai बनाई हुई थी वो भी डाल दी है। एक ग्लास में पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसी तरह दूसरे ग्लास में मैंने यहाँ दूध ले लिया है और उसे भी मिक्स कर लिया है। इस thandai को आप ज़रूर ट्राई करें, कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।